आप लेकुम जी कैसे हैं आप लोग ठीक ठाक हैं बड़े रसे से मुझसे पूछा जा रहा था कि कंदील बिलोज के बारे में आपने बात क्यों नहीं की आप मैं आपको एक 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 जैंपल देता हूँ मैं इस वक्त प्राग में हूँ और 20 जुलाइ यानि वेनिज्डे को शा किससरा सोचती है और क्यों कतल हुआ कंदील बिलोज का इसकी में एक छोटी से एक्जैंपल देता हूँ मैं प्राग के एरपोर्ट पे हो भी इससे पहले मैं अल्टर म्यूजिक पर मुझे पाकिस्तानी 2-3 मिले वही दो नड़के मुझे यहां भी मिले उनमें से एक नड़ सब्सक्राइब अब यह फेम तो भाई को मिल जाएगे भी आफिसारी बात के बाद लेकिन मेरा क्वेस्चन यह है कंदील बिलोज प्याथ है 2004 कंदील बिलोज आई उसने क्यू टीवी पे नाते सब्मिट कि उसकी नातों के बारे में तुम लोगों ने कभी बाते की कभी सर् नाते पढ़ना चाहती हूँ नाते बहुत सारी है मेरी उसको त्मीज देखें इस दिन इसकी बात नहीं की ठीक है उसके बाद वो डीसी कुड़ियों में आई बहुत शराफत के साथ बहुत शराफत के अदर रही अच्छी तरह से इसने प्रफॉर्म किया टॉप थ्री में थी और मेरी फेवरिट कंटेस्टेंट थी उसके बाद वो गई पाकिस्तन आडल में वहाँ पे बुशरांसारी साहिबा अगर आप देख रही हैं और वेरी सीरियस लोग जो बत्तमीजी आपने की है जरा सी आपको शरम नहीं आई मताब आप इतनी पुरानी लेजंड है और आप लेजंड होने के बाब जो इतनी घटिया आपने उसके साथ बत्तमीजी की सिर्फ उस अगिस्तन आड़ के साथ करने के लिए और बुशरांसारी जानती है ये बात कि जब उनके साथ जब उनका गाना आया तो और मैंने वीडियों ट्राइल में डाल कर आम लोगों से कम अब लेजंड हैं मैंने लोगों ने बोले आपका दाना लोगों से कमेंट क्यों लिए मला मजाग कर सकती हैं मजाग करनी बरदाश कर सकती कि उसकी बहुत बड़ा रिक्शन आता है बुशरांसारी ने जो बत्तमीजी की थी कंदील के साथ जो लिड़की नाते अपरती ती खुड़्यों रही ठाप प्री तक पहूंची उसके बाहर से णिकेश figuring test rece ship आर बहुत सारे उसने के आ डामो मेंधी अप्लाइं किया नहीं वा उसके आбढ़ा कि शी लिप्ट uh उसके बोला पिल्कुल ऐसी बात बोल दी के आप बोला भई अब मैं बतानी सब्सक्राइब किय अच्छा उसके बाद जबू भी इसने वीडियो बनाई जितनी भी आवामे ना वकार जखा को 50% 60% बिलाओ अजे अभी इस वीडियो के नीचे 4-5 लोग मतलब गालिया लिखना शीरू हो जाएंगे क्यों मतलब आपने अपनी भेहन का रिष्ट तो नहीं कराना मुझसे आप क्यों लिखेंगे सीधी सी बात है आप शो देखें बोले शो अच्छा या बुरा है अब लें वकार रही हेट शू आदे लेग नीचे रखें वकार हेट शू बटाई लव यू बिकॉस आफ यूर बर्मा थेंग वकार हेट शू बटाई लव यू पिकॉस तुमने एक कंदील बिलोच पे जब आप घंदे कमेंट्स करते हैं और करते रहें मतलब कंदील बिलोच पी टीवी पे नहीं आ रही थी कि आप तुने गबर्दसी देख लिया कंदील बिलोच आरी फेस्विक पे मतलब एक लड़की पॉडल स्टार भी है तो तू और मैं कौन होते हैं उसे बोलने वाले हैं वो अलब डिसाइड करेगा कि वो सही करी गलत कर रही है तुम और मैं अगर देख रहे हैं उसे और उसकी बुराई कर रहे हैं यह चीज तो इंतहाई घटी है भाई या तो देखो नहीं तो कंदील बिलोच की जब आप कमेंट्स करते थे तो उसके फै अब आमिर लाकत कर लेते हैं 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 आमिर लाकत कर लेते हैं यह से क्या पूछ रहे हैं क्यों अब तेरा बाप पैसे बढ़ता है नहीं आप यही चीज विए कंदील बलोज के साथ इस इवेंट एक्चुली फॉर्स मिड़ाइट नौ कि पाकिस्तानी अवाम जैलिस होती है दूसरों से इतनी जैलिस होती है तिनी जैलिस होती है वह देख नह से मार दिया मैं थोड़े दिनों में कुछ ऐसी विडियो करूंगा जो कंदील के साथ बैटकें ने बनाई थी और पता नहीं मुझे इसकी फैमिली से प्रूछना चाहिए बहले कि मैं विडियो अप्लोड करूं नहीं करो कि डेफिनिट्ली मैं कुछ ऐसी चीज़ दिखाऊ बाद भी आप गेम शोज देख रहें तो आप आमिर लियाकत वाकार रगा टाय गया इन सब को कैसे कह सकते हैं कि यार आप तुरा काम कर रहें आपके पस आप्शन नहीं कोई जबरदस्ती रिमोट आपका कह रहा है कि चेंज करो तुम लोग कह रहे हो भूल का नाम कंदील क चाहिए जो यह बात लिख रहा है कि कंदील को मर जाना चाहिए उसके मुगे रैप डाव आप आजभ और चाहिए लगा है तुमने लिखा क्यों है तुमने वीडियो देखी क्यों उसले लगा देतें यार देखो तुम लोगों ने एक लड़की की जान लिए उसके भाई की गंती निये तुम सब की तुमें अगर हम नहीं पसंद मत देखो वरना कोई आयत कोई इस्लाम यह लाओ नहीं करता कि तुम लोग जाकर टीवी देखो ना मेरे मर्द और इंटरेक्शन देखो और बुर क्या पूछ रही है मुझे मैं तरी सब उच रहों के तुम कांट ट्राबल करना है क्यों कर रहा है आप पाकिस्तानियों के अंदर क्या केड़ा है कि ये भशर के दिन भी दूसरे की कबर में घुसेंगे और कि अपनी कबर में दिखा तेरी कबर में कौन से केड़ है मेरी पर अब तुम्हें नहीं पसंद नहीं देखो जवर्दस्ती देखने के लिए बोल रहे हैं साहर लोधी को बुरा बोलना साहर लोधी ना अच तक किसी की बुराई की है यह मुझे बदक्सी बुराई की है इसको बोलना मतलब एक बंदे को देखते हो कि बहुत ज्यादा यार यह तो अलग किसम कहता हो ज़िए रादर रदन सेंग ओके आइधर आई लाइक इम और इसको चेंज करना है जो नहीं पसंद इग्नोर अनलाइक करो आगे मुवान करो इस तरह अगर करते रहोगे तो कल को इंशाल्ला इंशाल्ला तुमारे घर में भी कोई न को यसी चीज जरूर हो